प्रिय विद्यार्थियों नमस्कार, मैं Onkar Goswami आपका इस चैनल पर हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर के द्वारा वर्ष 2023 में पाठ्यक्रम का जो विभाजन किया गया है, परीक्षा का पाठ्यक्रम का, उसमें भी हम हिंदी विषय पर बात करने वाले हैं। हिंदी विषय का जो पूर्णांक है वो 100 अंक का है और जो इसकी परीक्षा होगी वह 3 घंटे 15 मिनट की होगी। तो पूर्णांक 100 में से अंकों का विभाजन है वो पाठ्यक्रम में किस प्रकार किया गया है उस पर विस्तार से चर्चा करते हैं। चैनल पर यदि आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें। अब हम 100 अंक के इस पूर्णांक का जो विभाजन है उसको देखते हैं और पहला जो है इसमें 20 अंक का अपठित बोध है, यानी कि अपठित गद्यांश और पद्यांश आपके 10-10 अंक के आने हैं दो, तो 20 अंक आपके हो गए हैं अपठित बोध के। रचना में निबंध या पत्र इत्यादि 15 अंक के हैं। व्यावहारिक व्याकरण यह 15 अंक की है और जो पुस्तक आपके पाठ्यक्रम में लगी हुई है क्षितिज भाग 1 और कृति का भाग 1, तो क्षितिज आपके 30 अंक की है और कृतिका है वो 20 अंक की है। इस तरह से 100 अंक का जो पाठ्यक्रम का विभाजन है वो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने किया है। अब हम देखते हैं विस्तार से इस पाठ्यक्रम को। अपठित बोध में जो पहली इकाई थी 20 अंक की थी और इसमें अपठित काव्यांश और अपठित गद्यांश, यानी कि एक कविता आएगी और एक किसी पाठ का जो अंश आएगा जो आपने कभी पढ़े नहीं है, यानी कि आपके पाठ्यक्रम में शामिल नहीं है वो, तो इनसे प्रश्न पूछे जाएंगे और प्रश्न 10-10 अंकों के होंगे, यानी कि 20 अंक के जो अपठित जो आपने आपके पाठ्यक्रम में शामिल नहीं है और उससे आपसे पूछे जाएंगे, तो इसका आपको अभ्यास करना है। इसके बाद में हम बात करते हैं रचना पर। रचना 15 अंक की और इसमें सबसे जो पहला बिंदु है वह है एक आधुनिक विषय पर लगभग 200 शब्दों में निबंध लेखन, और यह विकल्प सहित आएगा। निबंध आएगा आपके 10 अंक का और इसकी शब्द सीमा है वो 200 है और यह विकल्प सहित यानी कि अथवा में आएगा। 4 निबंध आपको शीर्षक दिए जाएंगे और उसमें से जो आपका पसंदीदा या कहें कि आपको जिस निबंध जिस विषय पर पकड़ आपकी बेहतरीन है आप उस निबंध का चयन करके उसका जो निबंध लेखन कर सकते हैं।
पाँच अंक के आपके आएगा संवाद लेखन या पत्र लेखन, ये भी विकल्प सहित आएगा, यानी कि अथवा में आएंगे और आपको करना है। इस तरह से रचना यानी कि निबंध और पत्र लेखन या संवाद लेखन, ये पंद्रह अंक के हो गए हैं। अब हम बात करने वाले हैं व्यावहारिक व्याकरण पर। व्यावहारिक व्याकरण में शब्द निर्माण यानी कि उपसर्ग प्रत्यय से जो शब्द बनते हैं वह, और विशेषण, लिंग और वाचन का विशेषण पर प्रभाव, यह तीन अंक के आने हैं। परसर्ग या इसको कारक कहते हैं, ने का क्रिया पर प्रभाव क्या होता है, यह तीन अंक का आएगा। वाक्य रचना में वाक्य के जो दो भेद है, ये दो भेद सरल और संयुक्त वाक्य ही आपसे पूछे जाएंगे, ये तीन अंक के हैं। पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द और श्रुति समभिन्नार्थक शब्द, यह भी आपसे पूछे जाएंगे तीन अंक के। और मुहावरे आपसे पूछे जाएंगे तीन अंक के। तो इस तरह से यह पंद्रह अंक का जो विभाजन है वो व्यावहारिक व्याकरण से पूछा जाएगा। तो ये जो पांच बिंदु आपके दे रखे हैं, आपको व्याकरण में इन बिंदुओं का अध्ययन करना है। इसके लिए आप माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर के द्वारा जो प्रकाशित हिंदी व्याकरण की पुस्तक है उसका सहारा ले सकते हैं, और या फिर आपके पास में कोई पहले से यदि आपके पास में कोई व्याकरण की पुस्तक है तो आप उसका भी सहारा ले सकते हैं। अब हम बात करते हैं पाठ्य पुस्तक, और उस पाठ्य पुस्तक में भी जो क्षितिज की बात करते हैं, क्षितिज भाग एक और यह तीस अंक की है, जैसा कि हमने पहले जाना। इस पुस्तक से निर्धारित कविताओं में से किन्हीं दो पद्यांशों के विकल्प में से किसी एक पर अर्थ ग्रहण संबंधी तीन या चार लघुत्तरात्मक प्रश्न पूछे जाएंगे। यानी कि जो कविताएं आपकी पाठ्यक्रम में शामिल की गई हैं उसमें अथवा में आपके सामने दो कविताएं आएगी और उसमें से आपको तीन या चार प्रश्न पूछे जाएंगे जो कि छह अंक के होंगे। यानी कि कविताओं से आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे छह अंक के। दूसरी बात है, निर्धारित कविताओं में से चार बोधात्मक प्रश्नों में से तीन प्रश्न, यानी कि कविताओं में से बोधात्मक प्रश्न पूछे जाएंगे और प्रश्न इसमें चार पूछे जाएंगे और आपको इसमें करने होंगे तीन प्रश्न ही करने होंगे। पूछे तो चार जाएंगे लेकिन आपको चार में से तीन प्रश्न करने हैं और इसका जो अंक बार है वो नौ अंक है।
अगला बिंदु है निर्धारित गद्य पाठों में से पाठों में किन्हीं दो गद्यांशों के विकल्प में से किसी एक पर अर्थ ग्रहण संबंधी तीन या चार लघुत्तरात्मक प्रश्न। पहले हमने कविता के बारे में देखा था कि तीन चार प्रश्न आएंगे छह अंक के, और अब ये गद्यांश के बारे में आपके जो पाठ्य पुस्तक में जो पाठ शामिल किए गए किए गए हैं उन पाठों में से एक पाठ का अंश दे दिया जाएगा और उसमें से प्रश्न पूछे जाएंगे, तीन या चार प्रश्न पूछे जाएंगे जो लघुत्तरात्मक होंगे। लघुत्तरात्मक प्रश्नों का जो उत्तर है आपको तकरीबन पचास शब्दों में देना होता है और यह छह अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे। और गद्य के पाठों में से चार प्रश्न पूछे जाएंगे और जिसमें से आपको तीन प्रश्न करने हैं, यह नौ अंक के होंगे। तो इस तरह से जो आपकी पहली पुस्तक है क्षितिज, उसमें तीस अंक के सवाल आएंगे, पंद्रह अंक के कविता वाले भाग से और पंद्रह अंक के जो पाठों वाले भाग से पूछे जाएंगे। एक अन्य पुस्तक है आपके कोर्स में कृति का भाग एक, यह बीस अंक की है और इसमें दो निबंधात्मक प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे और उसमें से आपको एक प्रश्न करना है और यह आठ अंक का प्रश्न है। और पांच प्रश्न आएंगे आपके लघुत्तरात्मक, जिसमें से आपको चार प्रश्न करने हैं और ये बारह अंक के हैं। लघुत्तरात्मक का मतलब अभी आपको बताया कि तकरीबन पचास शब्द आपको उत्तर में लिखने होंगे। तो ऐसे पांच सवाल आएंगे और आपको उसमें से अपनी पसंद के चार सवाल सवालों के जो उत्तर हैं आपको लिखने हैं। तो इस तरह से क्षितिज और कृतिका दो पुस्तकें वो पचास अंक की हैं और शेष जो पचास अंक हैं वो व्यावहारिक व्याकरण, रचना और अपठित से पूछे जाएंगे। तो यह पाठ्यक्रम का विभाजन था कक्षा नौ का, और जो कि अभी हाल ही में जारी किया गया है और हिंदी विषय का था। तो सौ अंक का जो पूर्णांक है, आपकी जो वार्षिक परीक्षा होगी उस वार्षिक परीक्षा में इस तरह से प्रश्न पूछे जाएंगे और प्रश्नों की संख्या इत्यादि इसमें लगभग आपको अंदाजन अंदाजतन आपको इसमें बता दी गई है। इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद।